संबल में दबंगोंने बरातियों के साथ गुंड़ाई कर मार पीट कर कारों में बुरी तरह तोड़ फोड की है मामले का संग्यान लेकर पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है अलबता घटना के बाद अपरत अफरीका मोहल बना रहा पूरा मामला यूपी के जन पर रामपूर से बरात आई थी बताया जा रहा है कि बरात घर के बाहर रिक्षा चालक का पहियां किसी शक्स के पैर पर चड़ गया फिर तो वहां पर बबाल शुरू हो गया लोगों ने वहां खड़ी उन बरातियों की लाको रुपय की कारों को तो डाला लोगों ने कुछ बरातियों को भी पीट कर गायल कर दिया मामले की सूचना के बाद पुलिस मौके से तीन बबालियों को पकड़ कर ले गई एस पी चक्रेश मिश्रा ने बताया कि तीन आरोपयों को गिरफतार कर लिया गया है आविशक कारेवाही की जा रही है क्या नाम्यापका अब कर दो यह लांपर यह संबल क्या करने करें अटेंड कर रहा था तो इसे घृटी अजये गाड़ी लेकर रहा है रामपूर से अभी मैंने जश्ट घड़ी करी और खाने के हम खाना खाने करें लोगों काने मतलब चले है तब पता जला कि आप तो गार तोड़ दी है तो मीनदेखा हमारी ईए मारी काडी साइट टूटी हो हम देखा बाहर तो हमारी गाह्याडी तूटी पड़ी थी पता-.. किस में जगडा हुआ हुआ क्या हुआ फ़र गाडी तो जो दी है आप प्रसक्राइट कि जियम तेरो रभी बढ़ना का मेरे नाम है मैं रामपुर कर निवासी हूँ अच्छा अच्छा एक पूर मामला यह था इन लोगों ने लगी है वो अंदर हो तीके अब उसके बाद इन लोगों ने लगड़ी पटले पूरा मोहले हो गया जिस एक लेड़ी सके यह मुझे हाथ पकड़ के इसा कुछ नी था सारे लोग पढ़े लिगें दूसरी बात भाद मेरी गाड़ी खड़ी हुई थी में करो ड़ाई इनसान से थी इन लोगों से तो नहीं इन लोगों ने मेरी कार मेरे मित्र की कार पे जो है डंडे मारे हो चारू शीशे तोड़ दी बिंडो के भी बाथ एक ब्राद में ब्रातियों वह एक सड़क से निकलते हुए रिक्षे वाली के मद्दे ज़गा हुआ दोनों पक्षों की तरब से मार पीठ हुई इसमें उचित धाराओं में अभ्योग पंजी करके वैधानी कारवाई की जा रही है तीन लोगों को ग्रफतार करके उनके व इंटेवेक्शन किया जारा है